Hello friends, welcome to Student Pedia. आपका स्वागत है दोस्तों मेरे चैनल में। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं St Xavier's College Ranchi admission form कब आएगी, कौन से मंथ में आएगी और यहाँ पर क्या एंट्रेंस एग्जामिनेशन कंडक्ट कराए जाएंगे। क्योंकि आप देखें तो दो साल से यहाँ पर एंट्रेंस एग्जामिनेशन नहीं हुआ है। लास्ट टू ईयर में आपके जो है मार्क्स के बेसिस पर एडमिशन हुआ है। मार्क्स के बेसिस में क्यों हुआ? क्योंकि अगर आप देखें कोविड में जो है गैदरिंग अलाउ नहीं थी, तो यहाँ पर एंट्रेंस एग्जामिनेशन ले पाना पॉसिबल नहीं था। तो यहाँ पर जो है जितने लोगों को एडमिशन मिला वो मार्क्स के बेसिस पर मिला। और आपको पता होगा मार्क्स जो है कॉलेज पे काफ़ी ज़्यादा डिपेंड करता है। काफ़ी कॉलेजेस ने यहाँ पर अच्छे से मार्क्स दिया, इसलिए इसलिए उनका एडमिशन हो गया। तो यहाँ पर देखिए चांसेस ऑफ यहाँ एडमिशन बिल्कुल होंगे आपके पास, पर आपको एंट्रेंस एग्जामिनेशन यहाँ पर देना होगा। एंट्रेंस एग्जामिनेशन की बहुत ज़्यादा चांसेस है, इसलिए आप जो है तैयारी कर लेंगे पहले ही, क्योंकि कंपटीशन कहीं ना कहीं बढ़ गई है यहाँ पर। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं intermediate की फॉर्म कब आएगी। नॉर्मल डेट की बात करें तो आपकी रिजल्ट जब आ जाती है यहाँ पर फॉर्म यहाँ पर अवेलेबल हो जाता है, ठीक है, याद रखेंगे फॉर्म अवेलेबल हो जाएगा। Entrance examination within fifteen days आपके करा दिए जाते हैं आपके एडमिशन फॉर्म के बाद। टाइम आपको यहाँ पर दिया जाता है, जैसे आपको लगभग एक मंथ दिया जाएगा या ये बीस दिन दिया जाता है, जिसमें आपको एडमिशन फॉर्म यहाँ पर फिलअप करना होता है, entrance examination form fill up करना होता है। उसके बाद जो होगा क्या, यहाँ पर आपका आपका एंट्रेंस एग्जामिनेशन होगा। एंट्रेंस एग्जामिनेशन में भी रिजल्ट भी जल्दी आ जाती है। रिजल्ट आने के बाद आपको डेट बता दिया जाता है, एडमिशन लेने के लिए बोल दिया जाता है। ये जो है आप जान लीजिए मंथ कौन सी है। मंथ बात करें तो आपके बहुत ज़्यादा चांसेस है जून में जो है स्टार्ट हो जाएगा ये। जुलाई तक आपको एडमिशन मिलने के बहुत ज़्यादा चांसेस है। जुलाई तक जो है मानिए कि जो है यहाँ पर हो सकता है आपको आ जाए, जुलाई तक आपके एडमिशन हो जाएंगे। बात करते हैं अब यूजी की। यूजी में क्या देखने को मिलेगा? यूजी में बिल्कुल यहाँ पर जो है ग्रेजुएशन की बात करें तो यहाँ पर सारे कोर्सेज में एंट्रेंस एग्जामिनेशन आपका होता है। एंट्रेंस एग्जामिनेशन के बेसिस पे होता है। और सिलेबस अगर आप देखें तो कहीं ना कहीं ये सिलेबस कुछ सब्जेक्ट में टफ देखने को मिलता है। कंपटीशन की बात करें तो कुछ कोर्सेज में कंपटीशन भी काफ़ी ज़्यादा होती है। कंपटीशन क्यों ज़्यादा होती है? पहला तो यहाँ पर जो है बतला दूँ, सीट्स यहाँ पर सीट्स किसी में लिमिटेड है। जैसे बीएससी की बात करें तो बॉटनी में आपको कंपटीशन ज़्यादा देखने को मिलेगी, सीट्स यहाँ पर लिमिटेड है। और इंग्लिश की बात करें बीए में तो उसमें भी कंपटीशन काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलती है। बीबीए जो कोर्स है उसमें भी कंपटीशन काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलती है। पॉलिटिकल साइंस जो है आपका, ठीक है, उस पर भी यहाँ पर कंपटीशन ज़्यादा देखने को मिलती है। तो इन सब्जेक्ट के लिए आपको थोड़ी तैयारी यहाँ पर करनी होगी। बात करें यहाँ पर कौन सी मंथ में आएगी फॉर्म, यहाँ पर अदर्स कोर्सेज की कैसे आप तैयारी करेंगे, तो सबसे पहले मंथ जान लें आप। यहाँ पर जो है आपकी रिजल्ट आने के बाद आती है नॉर्मल डेट। फिर भी बतला दूँ यहाँ पर जून से जुलाई आपका यहाँ पर एंट्रेंस एग्जामिनेशन फॉर्म आने वाला है। यहाँ पर जून से जुलाई रहेगा डेट और जो है फिर आपके एंट्रेंस एग्जामिनेशन कंडक्ट कराए जाएंगे। एंट्रेंस एग्जामिनेशन मोस्ट प्रोबेबली आपके जो है जुलाई आखिरी वीक से देखने को मिलेंगे या फिफ्टीन जुलाई के बाद देखने को मिलते हैं, ठीक है। जुलाई फिफ्टीन फिफ्टीन ऑफ जुलाई के बाद जो है एंट्रेंस एग्जामिनेशन स्टार्ट हो जाते हैं, जो कि आपका यहाँ पर लगभग फिफ्टीन डेज़ या ट्वेंटी डेज़ चलता है। उस पर सारे कोर्सेज की यहाँ पर एंट्रेंस एग्जामिनेशन कंडक्ट हो जाती है।
उसके बाद क्या होगा, तो उसके बाद जो है अगस्त में एडमिशन स्टार्ट हो जाते हैं। अगस्त में जो है एडमिशन स्टार्ट हो जाएगा और जो सही से क्लासेस होते हैं जिसमें सारे अटेंड करते हैं बच्चे, तो वो जो है आपके सितंबर से शुरू हो जाती है। सितंबर से जो है आपके सेमेस्टर शुरू हो जाएंगे और उसके बाद अच्छे से पढ़ाई चलने लगता है, अच्छा फेज चलने लगता है। पर एक बात आपको याद रखनी है, यहाँ पर जो है आपका रिजल्ट यहाँ पर बहुत ज़रूरी है। रिजल्ट आने के बाद ही जो है नॉर्मली देखा गया है यहाँ पर फॉर्म अवेलेबल होती है। एंट्रेंस एग्जामिनेशन भी कंडक्ट हो रही है, फिर भी रिजल्ट का यहाँ पर आना काफ़ी ज़रूरी है। रिजल्ट जब आ जाएगा तो उसके बाद जो है यहाँ पर बतला दूँ फॉर्म आपका अवेलेबल हो जाएगा, चाहे वो सी बी एस ई बोर्ड की हो। यहाँ पर दो बोर्ड जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, सी बी एस ई हो गया या आपका जैक बोर्ड हो गया, ठीक है। तो ये जो है दो बोर्ड जो है बहुत ज़रूरी है, इनमें किसी की भी रिजल्ट पहले आ जाएगी तो उनका जो है एंट्रेंस एग्जामिनेशन फॉर्म अवेलेबल हो जाएगा। फिर भी आपको रिजल्ट की वेट करनी है, यहाँ पर रिजल्ट जब आ जाए फॉर्म अवेलेबल हो जाता है। फिर भी मैंने एक टेंटेटिव डेट आपको बता दिया, जून से जुलाई यहाँ पर जो है बिल्कुल चांसेस है, ठीक है। यहाँ जून से जुलाई आपको डेट याद रखना है, रेडी रहना, उस टाइम पे चैनल देख लीजिएगा, काफ़ी होगा। अब बात करें पढ़ाई कैसे करेंगे, ग्रेजुएशन में एग्जामिनेशन होती है, किसी में कंपटीशन भी टफ है, तो इस बार जो है हो सकता है सिलेबस आपको फिर से प्रोवाइड किया जाए, क्योंकि सिलेबस जो है दो साल पुराने वाली है तो आप उसे देख सकते हैं। पर यहाँ पर जो है ज़्यादा इफिशिएंट नहीं होंगी, क्योंकि सिलेबस में मुझे जहाँ तक लग रहा है चेंजेस देखने को मिलेंगे, सिलेबस यहाँ पर थोड़ा चेंज रहेगा। तो सबसे बेटर आपका रहेगा कि आप जो है अदर्स एंट्रेंस एग्जामिनेशन की भी तैयारी करें, साथ में क्लास इलेवन ट्वेल्थ जो होगी उसे आप अच्छे से ध्यान दें, ठीक है। और intermediate की बात करें तो वो आप जो है टेन की ध्यान दें, intermediate वाले टेन की ध्यान देंगे तो अच्छा रहेगा। और ग्रेजुएशन में जिनको लेना है इलेवन ट्वेल्थ के अच्छे से पढ़ाई करें। और यहाँ पर जो आप देखें कॉमन यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट जो है सी you eight C U E T, तो उसकी जो है आप तैयारी कर सकते हैं। और इस पे जो है बता दूं चांसेस ऑफ एडमिशन काफ़ी ज़्यादा आपका रहेगा। उसकी भी वीडियो मैंने कई बहुत सारी बनाई है, प्रोवाइड कर रहा हूं आपको, तो इसकी एग्जामिनेशन ज़रूर आप देंगे, इसकी भी आप तैयारी कीजिए, घर बैठे तैयारी हो सकती है, बहुत सारे टॉपिक ऑलरेडी कवर्ड है यूट्यूब चैनल के द्वारा, तो यहाँ पर जो है घर बैठे तैयारी हो जाएगी। और इस पर होगा क्या, अगर आप यहाँ पर अच्छे स्कोर कर जाते हैं तो डायरेक्ट सेंट्रल यूनिवर्सिटी में आपका एडमिशन होगा। 45 सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ जो है यूजीसी के अंडर आती है, उसके अंडर जो है आपका एडमिशन हो जाएगा। यहाँ पर बस काउंसलिंग करनी होगी, तो उसका एंट्रेंस एग्जामिनेशन की तैयारी करेंगे तो कहीं ना कहीं सिलेबस आपका कवर होगा, अदर्स सिलेबस जो है वो भी कवर होगा। तो यहाँ पर जो है आपको चालाक बनना है, क्योंकि यहाँ पर जो है कॉमन सिलेबस काफ़ी रहती है। तो एक एंट्रेंस एग्जामिनेशन मत दीजिए, उस के लिए तैयारी मत कीजिए। यहाँ पर एक तैयारी के बाद जो है आप मल्टीपल जो है मल्टीपल यहाँ पर एंट्रेंस फॉर्म फिलअप कीजिए, मल्टीपल यहाँ पर जो है एग्जामिनेशंस दीजिए, ताकि चांसेस ऑफ एडमिशन ज़्यादा हो आपका, अच्छे से अच्छे कॉलेजेस में आप जा सके। तो होप आपको समझ में आ गया हो। Thanks for watching, best of luck.